Hello defence lover, welcome to my channel Indian defence news zero zero seven. तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं नेपाल की एम सिक्सटीन राइफल के बारे में। सो एंड तक मेरे साथ जुड़े रहना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहे। सो स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों ये जो एम सिक्सटीन राइफल है ये एक Assault rifle है और इसे यूएस बनाता है। बात करें इसकी इन सर्विस की तो 1964 से आज तक इसे यूज़ किया जा रहा है और मैं जो स्पेसिफिकेशन कर रहा हूँ ये स्पेशली नेपाल के लिए कर रहा हूँ, तो इसे नेपाल की आर्म्ड फोर्सेस यूज़ करती हैं। अब बात करेंगे इसके हम प्रोडक्शन हिस्ट्री की, तो इसे डिज़ाइन किया है इसके ए आर टेन वेरिएंट को Eugene_stoner ने और ए आर फिफ्टीन वेरिएंट को Ljames_sullivan ने। अब बात करेंगे इसके डिज़ाइन ईयर की, तो 1959 में इसे डिज़ाइन किया गया था। अब बात करेंगे इसके मैन्युफैक्चरर की, तो इसे कोल्ट्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनाती है। इसके साथ साथ इसे अन्य कंपनी भी बनाती है, जैसे कि Dio precision industry, F one hostel, Bushmaster, H and R fire arms, General Motor, Hydromatic division और यूएस ऑर्डिनेंस। अब बात करें इसकी नंबर ऑफ बिल्ड की, तो 2011 तक इसकी 8 मिलियन यूनिट्स बनाई जा चुकी थी, यानी कि तकरीबन 80 लाख इस तरीके की Assault rifle बनाई जा चुकी थी। सो अब बात करेंगे इसके वेट की, तो इसका जो M one six A one variant है उसका वेट two point eight nine K G का है और M one six A four variant है उसका weight three point four zero K G का है, जबकि M one six A two इसका weight three point seven seven K G का है। वहीं बात कर लेते हैं अब इस Assault rifle की लेंथ की, तो M one six A one की जो लेंथ है वो nine hundred eighty six M M की है, यानी कि मिलीमीटर। वहीं पे M sixteen A to की जो लेंथ है वो one thousand six M M की है, जबकि M one six A four की जो लेंथ है वो वन थाउजेंड एम एम की है। वहीं बात करेंगे अब इसकी बैरल लेंथ की, तो five hundred eight M M की बैरल लेंथ है। वहीं कार्ट्रिज की बात करें, यानी कि इसमें जो कारतूस यूज़ होता है उसकी क्या डायमेंशन है, तो five point five six into forty five M M की है। बात करें इसके कैलिबर की, तो five point five six M M का इसका कैलिबर है। और अब बात करेंगे इसके एक्शन की, तो इसमें गैस ऑपरेटेड और रोटेटिंग बोल्ट एक्शन यूज़ होता है। वहीं बात कर लेते हैं अब इसकी रेट ऑफ फायर की, तो M sixteen A one की जो रेट ऑफ फायर है वो सेवन हंड्रेड से लेके नाइन हंड्रेड फिफ्टी राउंड पर मिनट की है, जबकि M one six A two और M one six A three की जो रेट ऑफ फायर है वो सेवन हंड्रेड से लेके नाइन हंड्रेड राउंड पर मिनट की है। वहीं पर M one six A four की रेट ऑफ फायर है एट हंड्रेड राउंड पर मिनट। वहीं पे बात करेंगे अब इसकी मजल वेलोसिटी की, तो इसकी muzzle velocity nine hundred sixty metre per second की है।
वही बात करें अब इसकी अफेक्टिव फायरिंग रेंज की, तो पॉइंट टारगेट की बात करें तो इसकी रेंज 550 मीटर की हो जाती है और एरिया टारगेट के लिए इसकी रेंज 800 मीटर की है। वहीं बात करें इसकी मैक्सिमम फायरिंग रेंज की तो 3600 मीटर की इसकी मैक्सिमम फायरिंग रेंज है। सो अब बात कर लेते हैं इसके फीड सिस्टम की। दोस्तों आपको बता दूं इसमें दो तरीके की मैगजीन यूज होती है, एक होती है STANAGmagazine और दूसरी होती है Beta_C_Mag_drum_magazine। तो पहले बात कर लेते हैं हम सेट नेग मैगजीन की। तो इसमें टू टाइप्स होते हैं, एक तो 20 राउंड डिटैचेबल बॉक्स मैगजीन और दूसरा होता है 30 राउंड डिटैचेबल बॉक्स मैगजीन, जबकि बेटा सी मैग में 100 राउंड का ड्रम मैगजीन यूज़ होता है। अब बात करेंगे इसके साइड की, तो इसमें आयरन साइड यूज़ होता है और उसके साथ साथ rear aperture L type flip भी यूज़ होता है। सो होप कर रहा हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलना, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।